अगर अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं के हैं सब्सक्राइब कर लिजे और राइट एंड साइड में जो बेल का आइकॉन है इसको भी प्रेस करके थोड़ा पुन्ने कमा लिजे और हमें भी पुन्ने कमाने का मौका जरूर दिजे तथास्त तो गाइस मैं आज आप लोगों को दिखाऊंगा कि यगवाटी में एक नया शोरूम आया है जो बैनली शोरूम है बैनली का शोरूम है वहाँ पे बहुत चारे बाइक भी लाए हैं हम आज आपको वही दिखाएंगे कैसा लगता है आप लोग भी देखिए मेरी ड्रीम बाइ होगा तो डेफिनेटली वह मेरी हो जाएगी तो चलिए ज़्यादा दर नहीं करते हुए चलते हैं पैनली शोरूम है जब भी वीडियो बनाते रहता हूं तो अब लोग को देखता ही होगा कि मैं कैसे कैसे करता हूं एक हाथ से बाइट चलाता हूं और एक हाथ से मूबाइल पकड़ता हूं फैनली पहुच गया बैनली शोरूम चलिए आपको दिखाते हैं कैसा है की बैट से बाइट कैसा हूं जह हुच जो बढ़ से लिए अनली एक हाथ की बाइट कालों अनली शोरूम चलिए ये of राइट को धर पके खज़ता है नहीं झांता हैं इत्राजशन के ब लाबने निर बार, प्इत्राज़ कें सेばाधे और अवérie this is my personal favorite देखने के लिए आया था तो ये इसका है जो है बहुत बहुत भारी होगा एक्चली वेट भी बहुत ज्यादा है और ये एक्चली डर्ट बाइक टाइप भी यूज कर सेट है फेंचरेस्ट टूरिस्ट टूरिस्ट बाइक है तो इसलिए थोड़ा आपका अपका अपट जोन में भी आना पड़ेगा तो अभी जाद शोरूम से बाहर निकला ही हूँ यह बहुत मतब यह टाइगर और आप BMW का जो है इसके साथ कॉंपेर कर सकते हैं मगर उसका जो वेट है बहुत बढ़िया है सब कमपोर्टेबल हैं मगर इसका जो हाइट है वो हाइट मेरे से जादा है मेरे लिए ठीक रहेगा इसके लिए ठीक हो सकता है मतलब six feet तो चाहिए कम से कम तो इस very heavy bike and आप कहीं भी भी चला सकते हैं मगर मुझे डर लग रहा है विदाओ टेस्ट्राइब मैं यह नहीं सोच रहा हूं बहले तो टेस्ट्राइब करना पड़ेगा उसके बाद ही सोचेगा कि इसको लेना है या नहीं लेना है क्योंकि मैं अल्रटी का देखा है वरिश्या तो वह भी मेरे लिए कॉंफोर्टिबल है वो बाइक मगर हाइट साइट सब कुछ एवरिटिंग ओके फ्रों माइट साइट मगर यह जो है काफी हट तक बहुत बड़ा है और हाइट काफी ज़दा है तो सोचते है एप्रिल तक रुखते है तो गाइस आप लोगोंने दिखा ही होगा बैनली शो शोरूम में था अभी नया नया शोरूम है तो इसलिए काफी सारा बाइक अभी तक नहीं आया है जो जो है अभी फिलाल जो मैं आपको दिखाया था 502 एक्स यह तो सिर्फ डेमो बाइक है और एपिल तक आ जाएगा उनके पास टॉक्स तो यह गवाटी में बहुत पहले ही और मेरे हिसाब से BMW भी आना चाहिए मैं BMW के लिए अभी तक रुका हुआ हूँ BMW अभी तक आया नहीं है तो मैं कुछ बाइक देखे थे वो तो मैं नेट में देख रहा हूँ जितना हो सके गवाटी में जितना शोरूम आये है या मैं जब बाहर में जाता हूँ तो मैं दिखा रहता हूँ एक तो यह यह बहुत खुबसूरत बाइक है सब दिखने में सेमी है और एक यह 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 तो यह बाइक मुझे बहुत ही पसंद है बहुत ज्यादा पसंद है मुझे कभी ना कभी तो लेना है मगर BMW का है Tiger भी है ट्राम का भी है यह सब लेना है हमको मगर मेरा इतना बजेट नहीं है आउट ओप बजेट है तो इसलिए जितना हो सके मैं लोग बजेट में अच्छा खासा एक बाइक लेना चाहता हूँ अच्छा खासा मतलब आप सोच सकते हैं कि जो मैं बाइक का लेने का प्लानिंग कर रहा हूँ वह आपको मिनीमम साड़े चार लाग से नीचे नहीं है एक बाइक भी मैं तो अभी हिमालयन चला रहा हूँ वह दो लाग साथ अजार आप ऐसे पढ़ता है आज कल और आज कल मतलब 2.5 लाग पर ऐसे ही नॉर आप पैनेली का बहुत सारे ब्रैंट है मुझे तो बहुत सारे वेराटीज है मुझे तो उसी टाइप का बाइक चाहिए अच्छा लगता है हमको आपको शायद दूसरा भी पसंद आ आ जाए तो कहीं लिए एक पर विजिट करके देखके आईए कावसा की है लालमाटी में लालमाटी नहीं बहरबरी और लालमाटी के बीच में होगा यह है आपका बेलतला चारली से जायनगर जाने का रास्ते में आप आके वहाँ पे देख सकते हैं बाइक और जो चोईस होता है वो उठाके लेके आईएगा बस तैट सिट तो गाईस इस वीडियो प्लीज हिट बेल इकन और शब्सक्राइब और चैनल और बेल इकन पर नोटिफिकाश्ट इस वीडियो तिल देन जैहीं बंदे मातरम एंजोई आयोखों बबाई कर दोटार बंदे मातर बाइक बेल दोटार बस पर रखेवाब भाईसे मातर बढ़े को तो बढ़े प्लागी मीज रखेवाब intimate आईएगा मात श्युण कर दो